दोस्तों अगर आपको लगता है कि CBAC का जो physics का hard paper है उससे किवल आपको ही नुकसान हुआ है ऐसा नहीं है और CBAC का paper कोई पहली बार hard नहीं है CBAC का paper हर साल ही hard आता है physics का तो आज मैं आपको ऐसा pain बताऊंगा physics teacher का जो आपको किसी नहीं नहीं बताया होगा हला कि hard आना कोई बुरी बात नहीं है इसाले बसी आता है paper तो हो सकता है CBAC सोसती हो कि बच्चे जादा physics अच्छी तरह पढ़ें मेहनत करें और यह अच्छी बात है बट CBAC की हाँ पर मुझे बात गरत लगती है कि CBAC physics का पर तो hard बनाती है लेकिन CBAC जो है biology और chemistry के paper को इतना हलवा बनाती है कि जो बच्चे होते हैं 12th के वो बहुत कम effort से ही chemistry में और biology में 90 प्लस नंबर ले आते है अब यह अच्छी बात है बच्चों के नंबर आ रहे हैं तो हमें तो खुशी है बट इससे physics teacher हो पर क्या effect इसकूल physics teacher से satisfied ही नहीं स्कूल ही नहीं कोचिंग सेंटर वाले भी physics teacher से satisfied नहीं होते है physics teacher भी फ्रस्टेट रहते हैं परिशान रहते हैं और यह बार-बार होता है दोस्तों ऐसा क्यों होता इसका कारण है कितना भी अच्छा teacher हो जब वो पढ़ाता है तब तो उसकी तारीफ ह होती है बच्चे लगता है वह बहुत अच्छे टीचर है समझा रहे है लेकिन जब बच्चे का रिजल्ट नहीं आता तो फाइनली बच्चा टीचर के बारे में जो राय बनाता है अपनी वो रिजल्स से बनाता है आपने एक सर देखा होगा सबसे जादा फैन जो होते हैं teacher कि उनको रिजल्ट की टेंशन ही होती क्योंकि सरकारी जोग की वेकेंसी इतनी कम होती है तो बच्चा कहीं कहीं साल उनसे पढ़ता रहता है वह अपनी लच्चेदार भाषाव से उनको पटाते रहते हैं कभी शायरी करेंगे कभी मोटिवेट कर देंगे कभी कुछ कभी कुछ गुरू तु राजा बनेगा तु नोकर बनेगा फलाना डिमा का और जिनका सेलेक्शन होता है उनको बहुत जादा हाइलाइट किया जाता है जिससे की ऐसा लगता है कि यह टीचर बहुत अच्छे हैं और जो लाखो बच्चे सेलेक्ट नहीं होते हो चुप बैठ जाते हैं यह वाली मैम, यह वाली मैम, गोड़ ओफ केमेस्ट्री, गोड़ ओफ यह, गोड़ ओफ फिजिक्स बनना बहुत मुश्किल होता है और अगर बन भी जाएं तो फिर रिजल्ट के बाद वो गोड़ खतम हो जाता है वो गोड़ राकसस बन जाता है यह बहुत बड़ी पैन मैं आपको टीचर होगा, इसको टीचर एकसेट नहीं करेंगे लेकिन फिजिक्स वाले भी, चुकि उनको डड़ लगेगा इस बास से, कि हम में बोलूँगा तो कहेंगे तो पढ़ाना नहीं आता, तो सी बीस्ट्री को यह सोचना शाहिए और एंटीए को भी कि चितना आप लेविल, केमेस्ट्री का और बायलोजी का रखते हो, उतना याप फिजिस्का भी रखो, या तो सबको hard करो, या सबको easy करो, ये यह नहीं कि आप फिजिस्को इतना hard कर देते हो, और chemistry में बायलोजी में हल्वा पेपर बना दना देते हो, चाहे हो NEET का हो, JEE का हो, या फिर CB कि इसका पेपर मेरी में 10 साल मुझे पढ़ाते हो गए वन ओफ दानी हार्ड पेपर था है इसलिए मैंने कहा था यह बहुत अनलखी बैच है इस बैच में ही पेपर हाड आयए चना ज्यादा इस बैच को ही बहुत सारे कि सिस्टम जेदे पड़े इस बैच में बहुत सारे में चेंज थो डिषान दूरा किया कही सारे चीज़े के लिए के लिए से स्चिक्ट आयए प्रैक्टिकल के दौराण वा味 ही यह हर चीज में देखा-थी नहीं हो और हाँ एक बात और भी है जब बच्चा 11 में uneven आता है तो तो इसके चेमेस्टी और बाइलोजी में अच्छे पाहर отлич को जाता है तो तो पेरेंट्स को लगता है हमारा बच्चा थो अच्छा है ठीचर मी कमी इस वाले प्टाइम है क्योंकि अपने डियने की तरफ ध्यान कम जाता है और बच्चे भी मैनुपलेट कर लेते हैं मैं मम्मी देखो मेरे बाइलोजी में तो अच्छे नमबर आ रहे हैं ना मैं पढ़ रहा हूं लेकिन फिजिक्स वाले सवर नमबर देते ही नहीं अच्छा ही पढ़ाते ऐसा हो जा करते हैं उनको एक हीरो की तरह रिपरजेंट किया जाता है बाइलोजी केमेस्टी वालोग कि वो बच्चों को इजिली मैनेज कर लेते हैं जिस सब्जेक्ट से इगो हट होता है न उस सब्जेक्ट के टीचर से भी नफरत होने लगती है फिजिक्स भाई इगो तोड़ता है तुम्हारा फिजिक्स तुम्हारी हालत खराब कर देता है फिजिक्स तुम्हें उकाद दिखाता है तुम्हारी यहां हो तुम लेकिन बाइलोजी तुम्हें सिर पे बठा लेती है कैमेस्टी तुम्हें सिर पे बठा लेती है तुम्हें लगता है तुम हीरो हो तुम पढ़ने के तो वो सब्जेक भी अच्छा लगता है उसके टीचर भी एच्छा लगते हैं बात कर भी है माफ करिएगा फिजिक्स में ज्यादा मेहनत करिए फिजिक्स को जाब अच्छे तीसरे से पढ़िए और एक बात और कूंगा मैं आपको आप लोग सोचते हो कि यूट् पढ़िए पर जितनी फिजिक्स आपने पढ़िए उतनी उन्होंने पढ़िए तो यह बनाया जा रहा है कि आईटी से कोई टीचर पढ़ लिया तो बहुत अच्छा टीचर होगा ऐसा नहीं है भाई मैं यह नहीं कहता कोई अच्छा पढ़ाता है तो उसका सम्मान होना चाहिए पर जो तुम उनके चक्कर में हमें इगनोर करते हो ना वो बहुत गलत बात है में अजाmeter और चुट करना असान नहीं होता बीटेक तो डिग्री नियं पढ़ाने की जीडिटेग तो इंजीरिंग की डिग्रीव धूडि बॉट इंजिरिंग झाल झाल